AVINASH INSTITUTE OF EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अविनाश मिश्रा। दोस्तों, आज का टॉपिक है अल्फ्रेड वेगनर का महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अल्फ्रेड वेगनर का परिचय। अल्फ्रेड वेगनर जर्मन के जलवायु शास्त्री थे। उन्होंने 1912 में एक संकल्पना प्रतिपादित किया जिसे महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत किसे कहते हैं? अल्फ्रेड वेगनर ने महाद्वीपों के प्रवाह से संबंधित जिन सिद्धांतों को प्रतिपादित किया है उसे ही महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत कहते हैं। आइए जानें अल्फ्रेड वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत की पूरी कहानी विस्तार से। वेगनर महोदय मुख्य रूप से जलवायु शास्त्री थे। उनके सामने असली समस्या जलवायु परिवर्तन था। उन्होंने पाया कि ब्राजील में, दक्षिणी अमेरिका में, प्रायद्वीपीय भारत में और ऑस्ट्रेलिया में हिमानीकरण के साक्ष्य मिले, यानी कि इन सभी जगहों पर वेगनर महोदय को बर्फ की मोटी-मोटी परत जमने के सबूत मिले। वेगनर महोदय ने सोचा ऐसे कैसे हो सकता है, क्योंकि ब्राजील, दक्षिणी अमेरिका, प्रायद्वीपीय भारत और ऑस्ट्रेलिया विषुवत रेखा के पास हैं और वहां की जलवायु जो होती है उष्ण होती है, यानी कि वहां की जलवायु गर्म होती है और वहां बर्फ जमने की कोई संभावना नहीं हो सकती। तो वेगनर महोदय ने इसकी कारणों की तलाश में निकल पड़े और बहुत सारी यात्राएं की और इन यात्राओं के दौरान वेगनर महोदय को कुछ हद तक ठोस प्रमाण मिले। वेगनर महोदय को जो भी प्रमाण मिले उसके आधार पर वे इस निष्कर्ष पर पहुंच गए कि महाद्वीपों का प्रवाह होता है। प्रवाह अर्थात पृथ्वी के सभी भूखंड एक जगह स्थिर न होकर वह अपने जगह से खिसक जाते हैं। वेगनर के अनुसार कार्बोनिफेरस युग में पृथ्वी के समस्त स्थल खंड आपस में जुड़े हुए थे। उन्होंने इस विशाल महाद्वीप को पैंजिया कहा। पैंजिया का अर्थ होता है संपूर्ण पृथ्वी। वेगनर के अनुसार कार्बोनिफेरस युग में पैंजिया एक विशाल महासागर से घिरा हुआ था जिसे उन्होंने पैंथालासा कहा। पैंथालासा का अर्थ होता है जल ही जल। आइए मानचित्र से समझते हैं। दोस्तों, आपके सामने पैंजिया और पैंथालासा का मानचित्र है। वेगनर के अनुसार कार्बोनिफेरस युग में एक ही महाद्वीप हुआ करता था जिसे वेगनर ने पैंजिया कहा और उनके अनुसार पृथ्वी पर एक ही महासागर हुआ था जिसे उन्होंने पैंथालासा कहा। मतलब पृथ्वी पर सिर्फ एक ही महाद्वीप हुआ करता था और एक ही महासागर हुआ करता था। वेगनर के, के तर्क के अनुसार लगभग 20 करोड़ वर्ष पहले इस बड़े महाद्वीप पैंजिया का विभाजन होना आरंभ हुआ, अर्थात पैंजिया टूटकर दो हिस्सों में बंट गया। पैंजिया का एक भाग टूटकर उत्तर की ओर प्रवाहित हुआ जिसे लॉरेशिया या अंगारा लैंड कहा गया और पैंजिया का दूसरा हिस्सा दक्षिण की ओर प्रवाहित हुआ जिसे गोंडवाना लैंड के नाम से जाना गया।
दोस्तों, जब पैंजिया दो हिस्सों में बट गया तो उत्तर भाग लारेशिया तथा दक्षिणी भाग गोंडवाना लैंड कहलाया। इन दोनों स्थलीय भागों के बीच एक उथला व संकीर्ण महासागर खुला, जिसे टेथीस सागर कहा गया। आइए मानचित्र से समझते हैं। दोस्तों, आपके सामने लारेशिया, गोंडवाना लैंड और टेथीस महासागर का चित्र है। आप मानचित्र में देख सकते हैं उत्तर की तरफ लारेशिया और दक्षिण की तरफ गोंडवाना लैंड है, जो पहले एक भाग हुआ करते थे जिसे पैंजिया कहा गया था। तो जब ये टूट के अलग हो गए तो इसके बीच में एक सागर बन गया, जिसे वेगनर महोदय ने टेथीस सागर कहा। इसके बाद लारेशिया और गोंडवाना लैंड धीरे धीरे अनेक हिस्सों में बढ़ गए, जो आज के महाद्वीप के रूप हैं। दोस्तों, आज सात महाद्वीप हैं, उस समय एक महाद्वीप हुआ करता था। दोस्तों, वेगनर महोदय ने जब अपने सिद्धांत प्रतिपादित किया, प्रस्तुत किया, तब कुछ वैज्ञानिकों ने कहा इसके पक्ष में आप प्रमाण दीजिए। तो वेगनर महोदय ने कुछ प्रमाण दिए, सिद्धांत के पक्ष में प्रमाण। आपने संसार का मानचित्र है जिसमें महाद्वीप दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं जहां पे एरो का निशान है, दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका को एक पजल की तरह जोड़ा जा सकता है और उत्तरी अमेरिका और यूरोप को भी एक साथ जोड़ा जा सकता है। अगर इन सबको जोड़ देंगे तो पैंजिया का पैंजिया जैसा दिख सकता है। ठीक है, भूगर्भिक प्रमाणों के आधार पर अटलांटिक महासागर के दोनों तटों के कैलिडोनियन तथा हर्सिनियन पर्वत के क्रमों में समानता पाई जाती है। दक्षिणी अटलांटिक महासागरों के तटों पर स्थित अफ्रीका व ब्राजील की संरचना और चट्टानों में भी समानता है। दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी तथा अफ्रीका के पश्चिमी तटों का गहन अध्ययन से यह प्रमाणित करता है कि दोनों तटों की संरचना में पर्याप्त समानता है। इसके अलावा भारत, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा अंटार्कटिका में ग्लोसोप्टेरिस वनस्पति का पाया जाना यह प्रमाणित करता है कि कभी ये स्थल भाग एक साथ जुड़े हुए थे, यानी कि पैंजिया का रूप दिया जा सकता है। ऐसे बहुत सारी वीडियो देखने के लिए कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।